नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी। देखिए, ये रेसिपी बहुत हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, चाहे आप इसे सब्जी के साथ ले, रायते के साथ या दही के साथ। आज मैंने बनाई है बढ़िया सी ये पालक पनीर वाली पूरी, और ये सच बता रही इतनी मज़ेदार लगती है ना ना बनाना भी बहुत ही आसान है। उसके लिए आपको एक मिक्सर जार में डाल देनी है पालक। मैंने पालक को अच्छे से पानी से वॉश करके काट लिया है और इसी के साथ ना मैंने एक बड़े से पनीर के टुकड़े को मसल कर डाल दिया है। एक टमाटर कटा हुआ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, एक प्याज, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और दो से तीन हरी मिर्ची काट कर डाल दें और इन सबको ढककर पीस ले। पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस इन सबको ढककर अच्छे से पीस लेना है। और आप देख सकते हैं पालक का कितना नेचुरल कलर है, बढ़िया सा। हमने कोई भी कलर मिक्स नहीं किया इसके अंदर। अब यहाँ पर मैंने ले लिया एक बर्तन में दो कप गेहूँ का आटा। इसके अंदर हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा तेल। समझ लीजिए एक छोटी चम्मच तेल डाल दे और अच्छे से इसे मिला ले। नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अब जो हमने ये पालक इन सबको पीस के रखा था ना, पालक, पनीर, प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, ये थोड़ा-थोड़ा करके आपको डालना है और आटा गूंद लेना है। तो यहाँ पर देखिए इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और आटा गूंदेंगे ना, तो मैंने ऐसे ही किया तो मुझे पानी डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं लगी है। पूरियों के लिए आटा है ना, रोटियों से, रोटियों के आटा जो हम गूंदते हैं ना उसे थोड़ा सा सख्त होना चाहिए। पर अगर आपको ऐसा लगता है कि पानी डालने की ज़रूरत है तो आप पानी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पानी डालने की ज़रूरत नहीं लगी, बस वो जो हमने पीस के रखा था वो मैंने थोड़ा-थोड़ा करके डाला और इस तरह से आटा गूंद लिया। ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा नरम, इस तरह से मीडियम आटा होना चाहिए। और इसे 10 मिनट के लिए रख देना है ऐसे ही। 10 मिनट के बाद इसे हम फिर से अच्छे से मसल लेंगे और इसमें से छोटी सी लोई निकाल कर इसे हम फिर से मस लेंगे दोनों हाथ के बीच में। चकले पर रखकर दोनों तरफ लोई के थोड़ा-थोड़ा तेल लगा लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा, और इसे बेल लेना है। तो देखिए पूरी की साइज़ आपके ऊपर है, आप इसे बड़ी भी बना सकते हैं, इसे छोटी भी, पर इसकी जो थिकनेस है पूरी ना ही आपको ज़्यादा पतली बेलनी है और ना ही ज़्यादा मोटी, इस तरह से होनी चाहिए। क्योंकि ज़्यादा पतली बेलते हैं ना तो पूरी अच्छे से नहीं लगती है खाने में और फूलती भी नहीं है, और ज़्यादा मोटी में कच्ची रह जाती है। इसलिए इस तरह से बेल ले। उसके बाद इसके लिए जो तेल है वो पहले से ही गर्म करने रख दीजिएगा। जब आप आटा गूंद लेना तब तेल गर्म करने रख दीजिएगा। अच्छे गर्म तेल में पूरी को डालना है और इसके ऊपर तेल डालते जाना है और इस तरह से एकदम सुनहरा कलर आ जाए, अच्छे से फ्राई हो जाए ना, उसके बाद ही निकाले। बस ऐसे ही हम सारी पूरी को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नहीं ऐसे ही ऐसे सारी पूरी फूलेगी।
और आप चाहें ना तो आप इसे थोड़ा सा मतलब देखिए मैंने अच्छे से इसे फ्राई किया, एकदम ऊपर से सुनहरा कलर आ गया। आप चाहे तो इसे कम भी फ्राई कर सकते हैं, अगर आपको इस तरह से सुनहरा कलर नहीं चाहिए तो। पर मुझे थोड़ी सी हल्की क्रिस्पी पूरी पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा फ्राई किया है, तैयार है। अब आप चाहे तो इसे दही के साथ लीजिए या रायते के साथ या अचार के साथ, चाय और कॉफ़ी के साथ भी काफ़ी बढ़िया लगती है। तो अभी त्यौहार भी आ रहा है तो ट्राई कीजिएगा इसे। मैंने इसे गाजर के रायते के साथ खाया था, बहुत ही अच्छी लगी थी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.